तो देखा आपने, ये जो ए टू मिल्क है, यह हमारी देसी नस्लें ही जो हैं वो पैदा करती हैं। हमने इनकी अहमियत नहीं समझी, हमें तो इस शोध के बारे में ही नहीं पता था। ये तो बाहर हुआ तब चीजें पता लगी। आप हमेशा से परंपरा से कहा जाता रहा कि देसी गाय का दूध बहुत अच्छा है, पर अब भी देखिए विदेशों में शोध हुआ तो अब हमारी आंखें खुल रही हैं, अभी भी पूरी तरह नहीं खुली हैं, खुल रही हैं। और इसको हमें समझना होगा क्योंकि ये आने वाली पीढ़ी के लिए बहुत जरूरी है। इस विषय को और समझाएंगे आपको, पूरी तरह कोशिश करेंगे समझ आए इसका वैज्ञानिक जो पक्ष है वो भी, और जो हम आर्थिक पक्ष की बात करते हैं, सामाजिक पक्ष की बात करते हैं, वो भी आपको बताएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, अपने मेहमानों से आपका परिचय कराते हैं। हमारे साथ हैं doctor K M L Pathak ji, पूर्व उप महानिदेशक हैं पशु विज्ञान जो विभाग था भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद में, उसमें आप देखते हैं ना, अभी आप कुछ समय पहले ही वहां से सेवानिवृत्त हुए हैं।
नमस्कार।
आपका बहुत बहुत स्वागत है। और मैं थोड़ा नीतियों के विषय में भी इसमें समझना चाहूंगा कि हमारे लोग जानें कि इतनी बड़ी चीज, इतनी बहुमूल्य चीज हमारे पास थी और उसको हमने खो दिया।
जी। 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 जी।
इसमें बहुत बड़ा कारण नीतियों का रहा, इस पे आपसे चर्चा करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है। साथ में हमारे डॉक्टर देवेंद्र सदाना जी, देवेंद्र साहब जो हैं, डॉक्टर साहब जो हैं वैज्ञानिक हैं, एन बी ए जी आर से जुड़े रहे हैं, national bureau of animal genetic resources Karnal में अनुवांशिकी के ज्ञाता हैं, अच्छी तरह समझते हैं कि ये जीन वंशाणु ये क्या होता है। डॉक्टर साहब थोड़ा हमने भी कोशिश की कि लोग इसको समझे, लेकिन आपसे जानना चाहेंगे कि ये ए टू मिल्क क्या है, इसकी जेनेटिक्स क्या है और विज्ञान इसमें क्या कहता है, ये चीज आपसे समझेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका। हमारे साथ हैं संजय भल्ला जी। संजय जी जो हैं देसी नस्लों की गाय जो है उन्हें पालते हैं, खासतौर से गिर नस्ल की जो गाय है उसको आप पालते हैं। क्यों पालते हैं, क्या उससे फायदा है और किस तरीके से आप ए टू मिल्क को समझते हैं और वो लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, आपसे जानेंगे। बहुत बहुत स्वागत है। साथ में है राजेंद्र तंबोली जी। तंबोली जी रायपुर से आए हैं, छत्तीसगढ़ से, और बहुत बड़े कहे तो व्यापक स्तर पे आप जो है ए टू मिल्क का काम कर रहे हैं, लोगों को जागरूक भी कर रहे हैं, उत्पाद भी बनाते हैं, देसी नस्ल की गाय भी पाल रहे हैं, कई किसानों को आपने जोड़ा है। थोड़ा आपसे समझेंगे। एक तो यही समझेंगे कि ये दूध बेचने की जो कला है ये क्या है। मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि किसान जो है पाल तो लेता पर बेच नहीं पाता। तो ये जो दूध बेचना है इसमें क्या हमारे किसान करें कि वो उसमें सफल हों, ये आपसे जानेंगे। बहुत बहुत स्वागत है। शुरुआत में पाठक जी आपसे ही करूंगा। हमने थोड़ा कोशिश की दर्शकों को बताएं ए टू मिल्क, और दर्शक जानना भी चाह रहे हैं अब, क्योंकि कई लोगों का हमारे जो भी कहीं से इन्होंने जानकारी ली, हमारे पास फोन भी आया, लोगों ने संपर्क किया, ये ए टू मिल्क क्या है और देसी नस्लें कितनी अहम है।
जी। जी। जी।
और मैं पूरा धर्म संप्रदाय हर चीज से अलग हटके जो इसका वैज्ञानिक पक्ष है, जो हमेशा पता नहीं क्यों दबा रहा, उसमें मैं चाहूंगा कि आप बताएं हमारे दर्शकों को क्या चीज है ये।
जी। जी। देखिए डॉक्टर अनुराग, आपके माध्यम से मैं अपने दर्शकों को ये बताना चाहूँगा। पहली बात तो मैं आपके ये जो कार्यक्रम आप कर रहे हैं दूरदर्शन को बहुत बहुत बधाई। ये जो विषय आज का लिया गया है ये हमारे हम सभी मानवों के लिए, हम हम सब मनुष्यों के लिए, स्वास्थ्य के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आवश्यक है। चर्चा आपने प्रारंभ करी है आज ए टू मिल्क के बारे में। तो जो ए टू और ए वन ये दो तरह का जो शब्द अंग्रेजी के आपने कहे हैं, जो ए टू ये ऐसा होता है कि जो दूध है उसमें दूध में कुछ प्रोटीन्स पाई जाती हैं और उन प्रोटीन्स के अलग अलग नाम हैं। तो एक बीटा कैजीन एक प्रोटीन होती है, तो वो जो ए वन जो है और ए टू टाइप की हैं, तो ए टू टाइप जो हमारी जो देसी नस्ल की जो गाय हैं उनके दूध में पाई जाती हैं। इसके अलावा ये जो ए टू जो बीटा कैजीन है ये आदमी का जो जो हमारी माताओं का उनका जो दूध होता है उसमें भी पाई जाती है, बकरी के दूध में भी पाया जाता है। तो ये जो और ए वन जो है जो मिल्क है जिसको हम a1 मिल्क कह देते हैं, उसमें जो बीटा कैजीन है वो जो है जो विदेशी जैसे हॉलिस्टेन है तो उनकी जो नस्लों का जो दूध होता है उसमें पाया जाता है। और ए टू आपने बिल्कुल सही कहा कि ये हमारी आगे आने वाली जो हमारी पीढ़ियां हैं, हमारा जो स्वास्थ्य है उनसे जुड़ा हुआ है। हिंदुस्तान जो है पूरे विश्व में दूध उत्पादन में हम नंबर वन हैं।
डॉक्टर साहब, यहाँ मैं इसलिए थोड़ा रुका हूं क्योंकि आप नीतियों से जुड़े रहे।
जी।
ये बात जहां तक हमें पता, हालांकि जर्मनी में शायद जर्मन जर्मनी के वैज्ञानिकों ने बहुत पहले ही सत्तर अस्सी के दशक में इस पे काम कर लिया था।
जी। जी। जी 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 जी।
2007 में ये पूरी एक रिपोर्ट बनके तैयार आई।
जी।
कंपनियों के इसमें अपने फायदे नुकसान वो ढूंढती रही और इस चीज को रोका गया। ये हम जानते थे, पर नीतियों के स्तर पे इतनी बड़ी कोई भी हमें पहल नहीं दिखी।
जी जी।
अब क्या आपको ऐसा कुछ दिख रहा है कि किसान वाकई में देसी गाय को अपनाएं?
जी।
उस तरीके की कोई पहल अब हो रही है नीतियों के स्तर पे?
देखिए, भारत सरकार का जो अभी हमारी जो सरकार है उनकी प्राथमिकता यह है कि हमारा जो किसान है वो किसान देसी नस्ल की गाय पाले। तो देसी नस्ल की गाय को पालन को बढ़ावा देने के लिए हमने राष्ट्रीय गोकुल मिशन जो प्रारंभ किया है, वो नीति बनाई है। पहले आपने कहा कि पहले जो आज से पचास दशक पचास साल पहले जो हमारे यहाँ क्रॉस ब्रीडिंग हुआ, उस समय A one A two milk का कॉन्सेप्ट नहीं था। उस समय लोग, और ये आपने सही कहा कि कुछ वर्ष पहले ही ये, और लेकिन हमारे अगर आप पुरा, प्राचीन हमारी उसमें देखें, हमारे वेदों में देखें, पहले लोग गाय के दूध को गांव में भी लोग कहा करते थे, गाय के दूध का घी पीते थे, उनको कभी हार्ट अटैक नहीं होता था और कॉन्सेप्ट यही था। तो सरकार की प्राथमिकता यह है कि हम देसी नस्ल की गायों को बढ़ावा दें, और देसी नस्ल की गायों को बढ़ावा देने का सबसे बड़ा जो वो है वो ये है कि क्योंकि देसी नस्ल की हमारी जो गाय है वो उसमें ए टू मिल्क है, वो ए टू मिल्क का वो है, तो ए टू मिल्क के साथ उसमें एंटीऑक्सीडेंट ओमेगा थ्री होता है, उसके अंदर फैट कम होती है, अनसेचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं, इसके अलावा विटामिन डी है, कैरोटीन है। तो ये सब चीज़ें क्योंकि स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी हैं, तो इनको बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने कि ये प्राथमिकता पर है कि किस तरह से हम अपनी देसी नस्ल की गायों को, विशेष रूप से गौवंश को आगे बढ़ाया जाए, और उसी श्रृंखला में गोकुल मिशन जो है प्रारंभ किया गया है।
जी। जी डॉक्टर सदाना जी, जैसे डॉक्टर पाठक ने भी बताया, नीतियों पर तो हम और चर्चा करेंगे, थोड़ा मैं पूरा और गहराई से समझना चाहूंगा। जेनेटिक स्तर पे जो बोलते हैं, हमारे वंशाणु हैं जो उस स्तर पे, क्रोमोसोम डीएनए के स्तर पे अगर हम समझना चाहें, ये ए टू क्या है, ए वन क्या है। देखिए, ये हमने पढ़ा कि केन्या में कुछ ऐसे जगह हैं जहां पर अफ्रीका की गाय जो हैं उनमें भी ए टू है, उनको हार्ट अटैक ही नहीं होता, उनको दिल की कोई बीमारी ही नहीं है। और हम तो बहुत ज़्यादा दबाव लेके चल रहे हैं, दिल की बीमारियां बहुत हैं। तो थोड़ा बताइए कि एक तो ये वैज्ञानिक उस पर अगर हम बात करें, आनुवांशिक स्तर पे ये क्या चीज़ है और किस तरीके से हमारे लिए लाभकारी है।
हाँ, हमें भाई और बहनों, हमें ये समझ लेना चाहिए कि ए टू आखिर है क्या। हमने सभी ने ये सुन लिया है कि दूध दो किस्म का है, ए वन और ए टू। असल में ये फ़र्क दूध की प्रोटीन से है। हम सभी जानते हैं दूध में वसा भी है, लैक्टोज भी है, प्रोटीन भी है, सब कुछ है। जरा सा आगे बढ़ते हैं। दूध में प्रोटीन है, यहाँ तक बिल्कुल ठीक है। प्रोटीन दरअसल दूध की प्रोटीन का एक दूसरा नाम भी है जो अक्सर लोग बोलते हैं, वो है केजीन।
हम्म।
क्योंकि दूध में लगभग 80-82 प्रतिशत जो किस्म है दूध की प्रोटीन की, वो केजीन किस्म की है। केजीन भी अपने आप में कई किस्म की होती है, उसके नाम भी हैं जैसे alpha casein, beta casein, kappa casein वगैरह वगैरह। इन सभी में जो बीटा कैजीन है, जो असल में केजीन में दूसरे नंबर पे है, ये जरा सा हमें सभी को थोड़ा और सोच लेना चाहिए बीटा कैजीन के बारे में। बीटा कैजीन दो किस्म की मानी जाती है, एक है ए वन और एक है ए टू। ये क्या फ़र्क है? देखिए, केजीन या प्रोटीन जो भी है, इसको अगर इसकी संरचना देखें तो ये दीवार की ईंटों की तरह है कि बहुत लंबी चेन अमीनो एसिड्स, अमीनो एसिड एक छोटे छोटे कंपाउंड हैं जो मिलके प्रोटीन बनाते हैं। ओके, इस चेन की जो बीटा केजीन है उसकी चेन की लेंथ भी पूरी तरह से पता है, वो है 209।
अच्छा, 209 अमीनो एसिड्स मिलके बीटा केजीन बना रहे हैं।
इन 200, जी बिल्कुल ठीक।
जी
इन 209 में से जो सतासठवां है वो अगर एक किस्म का है तो ए वन होगा, अगर दूसरी किस्म का है तो वो ए टू होगा। है क्या, मैं बताता हूं। अगर सतासठवां अमीनो एसिड प्रोलीन है तो ये ए टू दूध माना जाता है, और अगर ये प्रोलीन के बदले में हिस्टिडीन है तो ये ए वन है। यहाँ बात पूरी तरह से पता नहीं चलती, हम आगे देखते हैं।
असल में जो हिस्टिडीन है जिसने ए वन बनाया, उसकी पकड़ अपनी इस बाकी प्रोटीन से ज़्यादा पक्की नहीं है। इससे होता क्या है,
आ, मैं थोड़ा सा डॉक्टर साहब जो समझा, यानी 67 जो नंबर है जो आप बता रहे हैं कि ये सड़सठ जो है, ये जो नंबर है, इसमें एक प्रोटीन है प्रोलीन, अमीनो
इसमें अमीनो एसिड है प्रोलीन।
अमीनो एसिड है।
अमीनो एसिड है, है ना, प्रोलीन, और ये प्रोलीन बदल के हिस्टिडीन हो गया।
जी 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 जी
जो हिस्टिडीन वाला है वो ए वन है और जो प्रोलीन वाला है वो ए टू है।
जी, ए टू
और हिस्टिडीन जो है उसकी जो पकड़ है अपने आसपास के प्रोटीन को अपने से चिपकाए रखने की, वो बहुत कम है।
कमजोर है। अब देखिए इसका असर क्या होता है।
अच्छा। जी।
जब भी हम दूध पीते हैं तो दूध हम पीने के बाद हमारे शरीर में वो हजम होता है, डाइजेस्ट होता है।
जी।
डाइजेशन की प्रक्रिया हम सभी जानते हैं कि हम जो भी खा पी रहे हैं वो टूटता है, टूट के छोटा छोटा होता है ताकि हमारी अंतड़ी में वो फिर जज़ब हो सके, एब्जॉर्ब हो सके हमारी बॉडी में।
जी।
जब कच्ची पकड़ वाला हमारे पास प्रोटीन दूध आ गया, हिस्टिडीन वाला यानी कि ए वन, तो होता क्या है, जब एंजाइम से वो टूटता है तो वो कच्ची पकड़ होने के कारण एक सात अमीनो एसिड का छोटा सा कंपाउंड अलग हो जाता है।
यानी डॉक्टर साहब ये जो आपने सात अमीनो एसिड जो अलग हो गए, ये वो हिस्टिडीन की वजह से वो टूट जाते हैं, वो अलग हो गए।
आ, सात बेस वाला इसलिए अलग हुआ क्योंकि वो हिस्टिडीन कमजोर सी कड़ी थी उधर।
अच्छा।
इसके अलग होने से सात बेस वाला जो अलग हुआ उसका अलग एक नाम भी है, उसे बी सी एम सेवन यानी कि बीटा कैसोमॉर्फिन सेवन कहते हैं। अब हुआ क्या,
बीटा कैसोमॉर्फिन, मॉर्फिन शब्द तो डॉक्टर साहब
सेवन मॉर्फिन शब्द के बारे में फिर हम चर्चा जरूर करेंगे आपसे।
जी।
अब ये जो बी सी एम सेवन अलग हो गया किस दूध से, जो हिस्टिडीन वाला दूध यानी कि ए वन दूध से आया, इसके कारण बी सी एम सेवन हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब होने के बाद हमें आ, खून की मार्फत इवन ब्रेन तक पहुंच के हमें कुछ नुकसान पहुंचाता है। और वैज्ञानिक आधार पर पूरा देख चुके हैं कि पांच बीमारियां हैं जिसका इसके साथ संबंध है, ऐसा पूरे लिटरेचर में अच्छी तरह से आ गया है।
अच्छा।
इसका नाम मॉर्फिन, ये अपने आप में थोड़ी सोचने की बात है।
डॉक्टर साहब मॉर्फिन पे मैं इसलिए रोक रहा हूँ क्योंकि मैं पांच बीमारियां कौन सी ये जानना चाह रहा था।
इसका ओके, इन पांच बीमारियों का नाम हम अभी कह देना चाहते हैं। एक तो है हार्ट डिजीज़, जिसे डॉक्टर लोग अक्सर इशेमिक हार्ट डिजीज़ कह देते हैं
अच्छा, जिसमें वो क्लॉट वगैरह जम जाते हैं नसों में।
जी, इसे ये हार्ट डिजीज़ का हो गया। दूसरी बीमारी है इसमें आर्टीरियोस्क्लेरोसिस, यानी कि हमारी धमनियों में खून जम जाता है,
अच्छा। हाँ, चकत्ते से मोटे मोटी हो जाती है, वो स्पेस कम हो जाता है उसमें पानी बहने का।
स्पेस कम हो जाने से ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है। असल में तीसरी बीमारी ब्लड प्रेशर को ही मानते हैं।
अच्छा।
और चौथी इसमें बीमारी है जिस जो एक स्नायु रोग है जिसे ऑटिज्म नाम से जानते हैं या शाइजोफ्रेनिया।
अच्छा।
और एक पांचवी बीमारी है इसमें जिसे कह देते हैं सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम।
अच्छा।
यानी कि हमें याद ये रखना है कि पांच बीमारी हैं जिनमें से तीन हमारी कॉमन हैं और हम आप लोग सभी जानते हैं, एक हार्ट डिजीज़, एक डायबिटीज़ और एक ब्लड प्रेशर।
अच्छा, डायबिटीज टाइप वन इससे जुड़ा है, टाइप टू इससे जुड़ा है?
चलिए मैं बता देता हूँ। असल में डायबिटीज़ भी दो किस्म का, एक टाइप वन एक टाइप टू। टाइप वन जो बच्चों में होता है और टाइप टू जो बड़ों में, बड़ी उम्र में जाके होता है। डायबिटीज़ तब होता है जब हमारे शरीर में इंसुलिन की प्रोडक्शन कम या बंद हो जाती है। टाइप वन डायबिटीज़ बच्चों में होता है जब हमारी वो ग्रंथियाँ जहां इंसुलिन तैयार होता है किसी कारण से उसके सेल्स काम नहीं करते। और असल में बी सी एम सेवन जब हमारे दिमाग तक पहुंच के हमें नुकसान इस तरह से करता है, वो वो संदेश देता है कि हमारी पेनक्रियाज में, पेनक्रियाज वो जगह है जहां इंसुलिन तैयार होती है, उसकी सेल्स को मार देता है, उसकी ताकत ख़त्म कर देता है, जिसके कारण इंसुलिन नहीं बनता।
बनता है जी।
और बच्चों में इंसुलिन ना बनने की वजह से जो डायबिटीज़ हुई वो टाइप वन डायबिटीज़ हो गई।
अच्छा, ये सब बातें मैं असल में अभी एक छोटा सा मैं ब्रेक लेना चाहूँगा, उसके बाद और इस पर चर्चा करेंगे।
ये पांच बीमारी हैं। मैं
देखिए, ये जो हम बात कर रहे हैं ए टू मिल्क की, ज़रूरी था जो डॉक्टर सडाना ने आपको बताया कि a1 milk जो है वो हमारे लिए कितना नुकसानदायक है, कितने तरीके के रोग हैं जो उससे हो रहे हैं, उसको रोकने में सक्षम है ये ए टू मिल्क, ये जो ए टू दूध है। ए वन ए टू क्यों कह रहे हैं ये भी हमने आपको बताया। अभी इस पर और चर्चा जारी रखेंगे, अभी वक्त है एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।